जय माँ गायत्री दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel निकी ब्लॉग में। दोस्तों, जनक दुलारी, राम प्रिया, जानकी जैसी नामों से प्रसिद्ध सीता जी का जन्मोत्सव हर वर्ष फागुन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। इसे जानकी जयंती या सीता अष्टमी भी कहा जाता है दोस्तों। इस वर्ष जानकी जयंती जो है 6 मार्च दिन शनिवार को है। इस दिन सीता जी प्रकट हुई थी। जब राजा जनक हल से खेत जोत रहे थे, सीता जी को लक्ष्मी माता का ही स्वरूप माना जाता है दोस्तों, जिनका त्रेता युग में भगवान कृष्ण और भगवान विष्णु के अवतार श्री राम से हुआ था। जानकी जयंती के दिन सीता जी की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। जागरण अध्यात्म में आज हम जानते हैं दोस्तों कि सीता जी की जयंती पे जागरण और जानकी जयंती मनाने से क्या पुण्य और क्या लाभ मिलता है दोस्तों। तो आइए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम जानकी जयंती की पूजा मुहूर्त, शुभ तिथि और उनकी पूजा विधि। दोस्तों, हिंदू कैलेंडर के अनुसार फागुन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि का प्रारंभ 5 मार्च को शाम सात बजकर चौवन मिनट पर हो रहा है मित्रों, जिसका समापन 6 मार्च शनिवार को शाम छह बजकर दस मिनट पर होगा। उदया तिथि 6 मार्च को प्राप्त हो रही है। ऐसे में जानकी जयंती 6 मार्च को मनाई जाएगी। इस दिन ही व्रत रखा जाएगा और विधि पूर्वक पूजा की जाती है दोस्तों। दोस्तों, जानकी जयंती को सीता अष्टमी भी कहा जाता है, क्योंकि यह फागुन कृष्ण अष्टमी की होती है। इस दिन सीता जी प्रकट हुई थी और उसे सीता अष्टमी तब से जाना जाता है। जहां तक इसकी पूजा विधि के बारे में बात करें मित्रों, तो सुबह सबसे पहले हमें धुले हुए स्वच्छ वस्त्र पहनकर माता जानकी का मन ही मन ध्यान करना चाहिए तथा विधि विधान से प्रभु श्री राम और माता जानकी की फोटो का पूजा अर्चना करना चाहिए। दोस्तों, सीता अष्टमी या जानकी जयंती अमर सुहाग व्रत है, जिसमें आपकी सुहाग जो है वो अमर हो जाते हैं तथा माता जानकी अपने आपके सुहाग की रक्षा करती है। दोस्तों, सुहागिन महिलाएं जानकी जयंती का व्रत करती है। सीता माता की पूजा करके ही वे उनसे अपने पति के लंबी आयु की प्रार्थना करती है। इसी दिन सीता जी की पूजा करने से वैवाहिक जीवन की समस्या दूर होती है। उम्मीद है दोस्तों आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।